Good morning students. Today is, what is the day today? Today is Saturday. So, today is our activity class. You know, today is our activity class. So, let's start. आज हम लोग परहेंगे पहले, the sky. आज हम लोग क्या परहेंगे? The sky. Sky means आकाश, यानि आस्मान. आस्मान में क्या-क्या होते हैं? So, the sky looks blue in color. Sky का color कैसा होता है? Blue. We see the sun. हम लोग क्या-क्या देखते हैं वहाँ? We see the sun, यानि सूरज, the moon, यानि चंद्रमा, and the stars, यानि तारे. जो टिम्टिमाते तारे होते हैं. Stars in the sky. Okay? आज हम लोग the sun, the moon, and the stars. इस तीनों के बारे में परहेंगे और activity में sun का, moon का, और star का pick बनाएंगे. Okay? At first, the sun. We see the sun during the day. हम लोग सूरज कब देखते हैं? रात को? No. हम लोग सूरज कब देखते हैं? We see the sun during the day, यानि दिन में. हम लोग दिन में सूरज को देखते हैं. The sun is very big. Sun बहुत बढ़ा होता है. The sun gives us light and heat. सूरज हम लोगों को क्या देता है? Light, यानि प्रकास, और heat, यानि गर्मी. जब जारे का दिन होता है, तो हम लोग बाहर धूप में बैठते हैं, तो धूप कहां से आता है? Sun से. Look at this picture. आप लोग इस picture को देखो. Sun. और एक दम ऐसा picture आपको अपने notebook में बनाना है. पहले लिखना है the sun. फिर sun से क्या होता है? Sun हम लोग कैसा होता है? हम लोग कब देखते हैं? We see the sun during the day. The sun is very big. The sun gives us light and heat. और ये pick आप लोगों को अपने notebook में बनाना है. अब हम लोग पढ़ेंगे the moon. क्या पढ़ेंगे? The moon. The moon means चान. चंदा मामा. क्या पढ़ेंगे? The moon signs in the sky at night Sign means चमकना The moon signs in the sky at night हम लोग सूरज की बारे में परहने जब देखते हैं? दिन में और moon को कब देखते हैं? रात को रात को रात को आकास में चंदा मामा चमकते हैं The moon is not hot सूरज hot होता था न? hot है न? The moon is not hot Moon क्या होता है? होट नहीं होता है क्योंकि मून रात को आती है, रात को तो गर्मी नहीं होती है, रात को धूप नहीं होती है, इसलिए मून is not hot. The moon gets its light from the sun, the moon gets its light from the sun, मून को रोसनी कहां से मिलती है, sun से, कहां से मिलती है, sun से, the moon change its shapes everyday, और मून का जो चंदा मामा का जो सेप होता है, मतलब आकार उनका हर दिन बदलता है, आप लोग कभी रात को अपने आंगन या अपने बालकनी में आके देखोगे, चंदा मामा का सेप, आकार उनका हर दिन different shape रहता है The moon changes its shape every day तो repeat again the moon Moon means chandrama, यानि chanda mama The moon signs in the sky at night रात को आकास में chanda mama चमकते हैं The moon is not hot Moon गर नहीं होता है The moon gets its light from the sun The moon changes its shape every day और chanda mama का आकार shape हमेशा हर दिन बदलता है तो जैसे हम लोग सूरज का picture बनाएंगे उसी तरह से हम लोग चandrama का भी picture बनाएंगे एक round सा shape बनाएंगे आपने अपने previous activity में पढ़ा था ना horizontal line, standing line, slanting line, circle line तो हम लोग ऐसे circle बनाएंगे ठीक है आप घर में अपने भरों की मदद से sun, moon और अब मैं जो इस्टार पढ़ाऊंगे इस तीनों को picture बनाके उसका color करके आप मुझे अपने whatsapp group के दिखाऊगे the moon is complete now at last the star star में stara, टिम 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 टारा जो करता है star the star, star में stara पहले picture, देखो picture कैसा है तारा का छुटी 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 तारे है ना तारे कहा होते है, तारे भी है आजमाने, मैंने सबसे पहले पढ़ाया था उपर the sky, और sky में सबसे पहले हमने पढ़ा sun, उसके बाद पढ़ा moon और अब क्या पढ़ने वाले है, star, तो the star we see the stars at night, हम लोग star को कब देखते है, चंदा मामा के साथ देखते है ना छोटे छोटे तारे, तो we see the stars at night, हम लोग रात को चंदा मामा के साथ तारे देखते है, the stars twinkle in the sky, twinkle में स्टिम टिम करना, आप लोगों ने वह वाली राइम सुनी होगी twinkle, twinkle, little star, how a wonder what you are, above the world so high, like a diamond in the sky, राइम कैसा था चलिए, हम लोग अपने टॉपिक पहाते है, star, the stars twinkle in the sky, मतलब जो stars होते हैं, वो आसमान में टिम टिम करते हैं, we cannot count them, और हम लोग उसको count यानि गिंती, count means गिंती, we cannot count them, हम लोग उनको count नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो अंगिनत तारे होते हैं, असंखे तारे होते हैं, बहुत सारे तारे होते हैं, इसलिए हम लोग उसको count नहीं कर सकते ह तो हमने stars के बारे में क्या जाना, stars को हम लोग रात को देखते हैं, और ये sky में star ट्विंकल, we cannot count them, और हम लोग उनको count नहीं कर सकते हैं, तो student, today our activities in this chapter, हम लोग ने क्या क्या जाना, सबसे पहले sky, sky color is blue, the sun, sun color is yellow, and the moon, moon color is white, and the star color is blue, and white also, okay, तो आप लोग इस chapter को अच्छे से, अच्छे से read करके, notebook में इसका pick बनाओगे, और whatsapp के थुरू, आप लोग मुझे इससे send करोगे, okay, bye students,